आज जो हम पेपर सॉल्व करने जा रहे हैं वो RPSC का 2020 एग्ज़ामिनेशन जो असिस्टेंट प्रोफेसर एग्ज़ामिनेशन हुआ था उसी का पेपर टू है। पेपर वन हम सॉल्व कर चुके हैं, तो आज ये पेपर हम सॉल्व करने जा रहे हैं। पेपर टू है ये, है ना, जो सेम डे होता है, सेम डे दोनों पेपर होते हैं। और देखिए यहाँ मेंशन है गलत उत्तर के लिए एक बटा तीन भाग काटा जाएगा, नेगेटिव मार्किंग है। आइए देखते हैं किस तरह का पेपर आया था। फर्स्ट क्वेश्चन है, यदि भारत के संविधान के अंतर्गत किसी कार्यकारी की तुलना अमेरिकी राष्ट्रपति से की जानी हो तो यह प्रधानमंत्री है, न कि भारतीय संघ का राष्ट्रपति। ये कथन किसका है? भारतीय संविधान और अमेरिकी संविधान की तुलना करनी है अगर, तो वहाँ के जो राष्ट्रपति, क्योंकि वहाँ पर संघीय व्यवस्था है, संघीय व्यवस्था है तो वहाँ के राष्ट्रपति की तुलना अगर हमारे राष्ट्रपति से करेंगे तो संभव ही नहीं है। यहाँ के प्रधानमंत्री से ज़रूर तुलना हो सकती है। तो ये कथन दिया था बी आर अंबेडकर साहब ने, ठीक है, doctor B R Ambedkar. Second question है, संघीय मंत्रियों के वेतन और भत्तों का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? संघीय मंत्रियों के वेतन भत्तों का निर्धारण खुद संसद करती है। तो इसका जो आंसर होगा वो फोर्थ होगा, संसद। प्रधानमंत्री कार्यालय में निष्पादन प्रबोधन इकाई की स्थापना किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में की गई थी? ये की गई थी निष्पादन प्रबोधन इकाई, डिलीवरी मॉनिटरिंग यूनिट की स्थापना की गई थी मनमोहन सिंह जी के कार्यकाल में। तो इसका आंसर होगा सेकंड, मनमोहन सिंह जी। भारत के केंद्रीय सचिवालय की जड़ें निम्नांकित में से किस संस्था में ढूंढी जा सकती हैं? सेंट्रल सेक्रेटेरिएट की जो रूट्स हैं वो हमें किस में मिलेंगी? हमारे इंडिया का ऐसा कौन सा केंद्रीय सचिवालय है, वो कहाँ से लिया गया है इसका पूरा जो मॉडल है, तो वो लिया गया है यहाँ पर यूके के वाइट हॉल मॉडल से, यूके के वाइट हॉल मॉडल से, white hall model of UK. केंद्रीय सचिवालय की जड़ें यूके के वाइट हॉल मॉडल से ली गई हैं। टेलीकॉम रेगुलेटरी अथॉरिटी यानी कि ट्राई की स्थापना किस संसदीय कानून द्वारा किस वर्ष में की गई थी? संसदीय कानून द्वारा इसकी स्थापना की गई थी ट्राई की 1997 में। नेक्स्ट है, भारत के संविधान के निम्न में से किस भाग में केंद्र राज्य प्रशासनिक और विधायी संबंधों का प्रावधान किया गया है? केंद्र राज्य संबंध, unit union state administrative and legislative relationship, ये मेंशन है पार्ट 11 में। इसका सेकंड जो है वो सही होगा, पार्ट 11।
नेक्स्ट है रिसर्च एंड एनालिसिस विंग रॉ प्रारंभ में इस वर्ष स्थापित की गई थी। स्थापना किस वर्ष हुई थी? अधिकतर इसी तरह के क्वेश्चन लग रहे आएँगे। 1968 में 1968 में रॉ की स्थापना हुई थी 1968।
थर्ड नंबर सही होगा इसका। भारत सरकार के कैबिनेट की निम्नांकित में से कौन सी समिति को सुपर कैबिनेट भी कहा जाता है? सुपर कैबिनेट किसे कहेंगे? सुपर कैबिनेट हम कहेंगे कैबिनेट की राजनीतिक मामलों पर समिति को। सेकंड जो है वो इसका सही होगा, political affairs cabinet committee. Next है, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा संपूर्ण देश में जम्मू कश्मीर को छोड़कर सामान एवं सेवा कर लागू किया गया था? सामान एवं सेवा कर यानी कि जो जीएसटी है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स, किस संविधान संशोधन के द्वारा लागू किया गया है? 101, 101 अमेंडमेंट, 101वां संशोधन अधिनियम। नेक्स्ट है, मंत्रिपरिषद के बारे में संविधान के अनुच्छेद 75 के निम्न प्रावधानों पर विचार कीजिए। मंत्रियों की नियुक्ति प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से संसद के प्रति उत्तरदायी होता है। मंत्रियों के पद और गोपनीयता की शपथ संविधान की द्वितीय अनुसूची में दिए गए फॉर्म के अनुसार राष्ट्रपति द्वारा दिलवाई जाती है। यदि कोई मंत्री छह माह की अवधि में संसद के किसी सदन का सदस्य नहीं बनता तो वो मंत्री पद पर नहीं रह सकेगा। <laughs> तो इसमें हमें बताना है सही कौन सा है, सही कौन सा है। तो पहला था मंत्रियों की नियुक्ति प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, ये सही है। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से संसद के प्रति उत्तरदायी होता है, ये <clears throat> इसमें गलत बताया गया है। इसमें कहा गया है कि ए और डी सही है, ए और डी को सही बताया गया है। नेक्स्ट, भारतीय बीमा विनय विनियामक और विकास प्राधिकरण के उद्देश्यों के बारे में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है? आईआरडीए, आईआरडीए के ऑब्जेक्टिव्स इनमें से कौन सा गलत होगा? पॉलिसी धारकों के हितों की रक्षा और उनके प्रति समान व्यवहार सुनिश्चित करना, बीमा उद्योग का द्रुत विकास, प्रभावी परिवेदना निवारण तंत्र यानी कि ग्रीवेंसेस रिड्रेसल मशीनरी, और बीमा क्लेम के लिए राशि का वितरण करना, distribute funds in case of insurance claim. तो क्योंकि ये एक प्राधिकरण है तो इसका काम क्लेम देना नहीं हो सकता, तो फोर्थ इसका गलत हो जाएगा।
नेक्स्ट है, वित्त आयोग के सदस्यों के रूप में नियुक्ति के लिए आवश्यक योग्यताओं का निर्धारण निम्न में से किसके द्वारा किया जाता है? वित्त आयोग के सदस्यों की जो नियुक्ति है उसका निर्धारण संसदीय विधि द्वारा किया जाता है, पार्लियामेंट द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट है, कौन सा संविधान संशोधन ये प्रावधान करता है कि यदि आवश्यक समझा जाए तो राज्यपाल को दो या अधिक राज्यों का राज्यपाल बनाया जा सकता है? जब हम राज्यपाल स्टडी करते हैं तो इस तरह के क्वेश्चन, इस तरह का एक आता है। सप्तम संशोधन अधिनियम जो सेवेंथ अमेंडमेंट है वो ये, अम, व्यवस्था करता है कि राज्यपाल दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल हो सकता है, सेवेंथ अमेंडमेंट। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने सुझाव दिया कि अनुच्छेद एक के अधीन राज्यपाल के अधिकारों का संकुचित अर्थान्वयन करते हुए उसका सावधानी से उपयोग किया जाना चाहिए? Which of the following has recommended that the discretionary power of the governor under Article 163 should be narrowly constructed and used with caution? ये सुझाव दिया था पुंछी आयोग ने कि उन्हें सावधानी से प्रयोग करना चाहिए, ये ऐसा कहा था पुंछी आयोग ने। नेक्स्ट है, राजस्थान में संभागीय आयुक्त का पद कब पुनर्जीवित किया गया था? संभागीय आयुक्त का पद कब पुनर्जीवित किया गया था? तो 1987 में पुनर्जीवित किया गया डिविजनल कमिश्नर का पोस्ट। नेक्स्ट है, भारत के संविधान की कौन सी अनुसूची भारत के कुछ राज्यों में स्वायत्तशासी जिलों के गठन का प्रस्ताव करती है? कौन सी अनुसूची कुछ राज्यों में स्वायत्तशासी जिलों के ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट्स के गठन का प्रावधान करती है? तो ये करती है षष्ठ अनुसूची, सिक्स्थ शेड्यूल हमारी। देखिए बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशन के। नेक्स्ट है, प्रभावी जिला प्रशासन को सुनिश्चित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी अभिशंसा द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग ने की थी, है ना, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, इफेक्टिव डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के लिए क्रमुक क्रमिक आधुनिकीकरण और रूपांतरण, उत्तरदायित्व हेतु परिवर्तन लाना, कार्यों का अधिक हस्तांतरण और विकेंद्रीकरण, जिला कलेक्टर के कार्यों का नियमित मूल्यांकन। तो ये चारों ही जो हैं वो आयोग की अभिशंसाएं थी, चारों ही सही हैं, A B C D, fourth होगा इसका। नेक्स्ट है, द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग की सिफारिशों के अनुसार एक आईएएस अधिकारी को निम्न में से कितने वर्षों के अनुभव के बाद जिला मजिस्ट्रेट के रूप में नियुक्त किया जाना चाहिए? एक आईएएस को जिला मजिस्ट्रेट कितने वर्षों के अनुभव के बाद बनाना चाहिए? तो इन्होंने कहा था कि 10 से 12 वर्ष के अनुभव के बाद उन्हें बनाना चाहिए।
सेकंड एआरसी के अनुसार। नेक्स्ट है कि संविधान संशोधन द्वारा राज्यपाल को कतिपय विधानसभाओं में एक एंग्लो इंडियन को मनोनीत करने के लिए अधिकृत किया गया है। तेईसवें संविधान संशोधन के द्वारा राज्यपाल को एक एंग्लो इंडियन को मनोनीत करने का अधिकार है, तेईसवें, ट्वेंटी थर्ड अमेंडमेंट। नेक्स्ट है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्यपाल को क्षमा, दंडादेश के निलंबन अथवा परिहार की शक्ति प्राप्त है? तो हो जाएगा आर्टिकल 161। आर्टिकल 161 के अकॉर्डिंग राज्यपाल जो है वो क्षमा कर सकता है, दंडादेश का निलंबन कर सकता है या परिहार की शक्ति है उसे। नेक्स्ट आ रहा है, निम्न में से कौन सी कलेक्टर की सटीक भूमिका नहीं है? सटीक भूमिका नहीं है, है ना, प्रॉपर रोल नहीं होता कलेक्टर का। सार्वजनिक वितरण प्रणाली की देखरेख करना, कानून और व्यवस्था के संबंध में राज्यपाल को मासिक प्रतिवेदन देना, तकावी ऋण का वितरण और उसकी वसूली यानी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ तकावी लोन्स एंड their recovery, गरीबी उन्मूलन कार्यक्रमों का क्रियान्वयन करवाना। तो इसमें जो सेकंड वाला है, क्योंकि मंथली रिपोर्ट देने की कोई भी बात ऐसी हमने अभी तक नहीं पढ़ी है, तो मंथली रिपोर्ट वाला इसका गलत हो जाएगा, डायरेक्ट रोल नहीं है। नेक्स्ट होगा, निम्न में से किसने सुझाया कि राज्यों में मुख्य सचिव की नियुक्ति एक कॉलेजियम की सिफारिशों के आधार पर की जानी चाहिए? अगेन अधिकतर यही पूछा गया है किसने सुझाया, किसने सुझाया, यानी कि जितनी भी रिकमेंडेशन है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं अभी आने वाले एग्जाम के लिए भी। तो ये अगेन एआरसी जो था, द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग की ये सुझाव था कि मुख्य सचिव की नियुक्ति एक कॉलेजियम की सिफारिश के आधार पर होनी चाहिए। नेक्स्ट, विकास प्रशासन विकास के लिए अधिकतम नवोन्मेष, नवोन्मेष से संबंधित है, ये कथन किसका है? नवोन्मेष मतलब मैक्सिमाइजिंग इनोवेशन फॉर डेवलपमेंट, ये किसका कथन है? ये कथन है एडवर्ड विडनर का। विकास प्रशासन आया, एडवर्ड विडनर सबसे पहले अगर ऑप्शन में है तो हमें वही सही करना है, एडवर्ड विडनर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने ये अभिशंसा की कि राज्य मुख्यालय और जिला के मध्य कोई मध्य स्तरीय प्रशासन के स्तर की कोई आवश्यकता नहीं है? राज्य मुख्यालय और जिला के बीच कोई मध्य स्तरीय प्रशासन स्तर की आवश्यकता नहीं है। ये भी द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग की, अम, अम, अभिशंसा है, रिकमेंडेशन है। नेक्स्ट है, विकास प्रशासन मूल रूप से फोर पी पर बल देता है, सही फोर पी का चयन कीजिए। सही फोर पी कौन से हैं इसके? इसके सही फोर पी हैं plan, policy, programme and project. Plan, policy, programme and project, ये याद रखना होंगे, दोबारा पूछा जा सकता है इस तरह का question. Plan, policy, programme and project. Next, विकास प्रशासन की विशेषताओं के बारे में निम्न में से क्या सही नहीं है? Client orientation, goal orientation, routine orientation या सिटीजन पार्टिसिपेशन ओरिएंटेशन।
तो रूटीन ओरिएंटेशन जो है वो गलत होगा, बाकी तीनों सही हैं। नेक्स्ट, संविधान के प्रावधानों के अनुसार निम्न में से किस, किन राज्यों में जनजाति कल्याण के लिए एक मंत्री प्रभारी होगा? जनजाति कल्याण के लिए एक मंत्री प्रभारी होगा। तो हम जानते हैं कि एमपी, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और झारखंड जो राज्य हैं यहाँ पर जनजाति कल्याण की ज़्यादा व्यवस्थाएं हैं क्योंकि यहाँ पॉपुलेशन ज़्यादा है। तो एमपी, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड के लिए संविधान के अनुसार एक मंत्री होता है, एक मंत्री प्रभारी होता है। नेक्स्ट है, एक अच्छे कलेक्टर का निवास युवा सहायक कलेक्टर के लिए प्राय दूसरा घर होता था। ये कथन किसका है? ये कथन है गोरवाला का, ए डी गोरवाला का, कि एक अच्छे कलेक्टर का निवास युवा सहायक कलेक्टर के लिए प्राय दूसरा घर होता था। नेक्स्ट है, स्थानीय शासन की संस्थाओं के निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन और आरक्षण का कार्य द्वितीय प्रशासनिक सुधार के आयोग के अनुसार निम्न में से किसे सौंपा जाना चाहिए? स्थानीय शासन की संस्थाओं के निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन और आरक्षण का कार्य किसे सौंपा जाना चाहिए? तो इसका जो आंसर है वो है राज्य निर्वाचन आयोग को। ऐसा द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग ने कहा है कि राज्य निर्वाचन आयोग को सौंपा जाना चाहिए। नेक्स्ट है, भारत में क्षेत्र और जनसंख्या दोनों दृष्टि से सबसे बड़ा कैंटोनमेंट बोर्ड कौन सा है? क्षेत्र और जनसंख्या दोनों दृष्टि से सबसे बड़ा कैंटोनमेंट बोर्ड है Kanpur cantonment, Kanpur cantonment. Next, subsidiarity के सिद्धांत के बारे में निम्न में से क्या सही है? संघीय स्तर से राज्यों को अधिक वित्तीय शक्तियां सौंपना, इस सिद्धांत का प्रतिपादन प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग ने किया था। जिस कार्य को शासन के नीचे के स्तर पर श्रेष्ठतम तरीके से किया जा सकता हो उसे शासन के उच्च स्तरों पर केंद्रीकृत नहीं किया जाना चाहिए। सत्ता और उत्तरदायित्व का संगठन से बाहर प्रत्यायोजन। सही क्या है? तो पहला सही है कि संघीय स्तर के राज्यों को अधिक वित्तीय शक्तियां सौंपना। नेक्स्ट है, राज्य की नगरीय संस्थाओं की वित्तीय स्थिति की समीक्षा करने के लिए राज्यपाल द्वारा राज्य वित्त आयोग की नियुक्ति संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार की जाती है? राज्य वित्त आयोग तो हम सभी जानते हैं two forty three Y, two forty three Y जो है आर्टिकल, उसके अकॉर्डिंग राज्य वित्त आयोग की नियुक्ति संविधान के द्वारा की जाती है। निम्न में से कौन सा विषय भारत के संविधान की बारहवीं अनुसूची का भाग नहीं है? बारहवीं अनुसूची का भाग नहीं है। वाटर सप्लाई, सांस्कृतिक, शैक्षणिक और सौंदर्यपरक आयामों की अभिवृद्धि, तकनीकी प्रशिक्षण और व्यावसायिक शिक्षा, अग्नि सेवाएं व समाज के दुर्बल वर्गों के हितों की रक्षा। तो वाटर सप्लाई, बारहवीं अनुसूची हम जानते हैं कि लोकल एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड है, तो सांस्कृतिक, शैक्षणिक, सौंदर्यपरक आयामों की अभिवृद्धि होगा, अग्नि सेवाएं समाज के दुर्बल वर्गों के हितों की रक्षा होगा, लेकिन तकनीकी प्रशिक्षण और व्यावसायिक शिक्षा इसमें नहीं है, तो तीसरा इसका गलत हो जाएगा, भाग नहीं है।
थर्टी फोर, निम्न में से किसने सुझाव दिया कि ब्लॉक के चीफ ऑफिसर मुख्य अधिकारी को सहायक विकास आयुक्त एडीसी के रूप में नामित किया जाना चाहिए? ये सुझाव दिया था जी वी के राव समिति ने। जी वी के राव समिति ने। कितनी सारी समितियों के रिकमेंडेशन आए हैं इस पेपर में। नेक्स्ट, निम्न में से किसने यह अनुशंसा की कि जिला स्तर पर डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के रूप में ग्रामीण और नगरीय दोनों क्षेत्रों के प्रतिनिधित्व वाली एक एकीकृत शासकीय संरचना होनी चाहिए? डिस्ट्रिक्ट काउंसिल की रिकमेंडेशन किसने की थी? ये भी द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग ने की थी। राज्य वित्त आयोग के कार्यों के बारे में निम्न में से क्या सही नहीं है? स्थानीय शासन की संस्थाओं के वित्तीय स्थितियों की समीक्षा करना, राज्य सरकार और स्थानीय संस्थाओं के मध्य करों, ड्यूटी, टोल एवं फीस का वितरण करना, स्थानीय शासन की संस्थाओं को भारत की संचित निधि से अनुदान और स्थानीय शासन संस्थाओं की वित्तीय दशा सुधारने के लिए उपाय। तो इसमें जो तीसरा है वो गलत है, ये कार्य राज्य वित्त आयोग का नहीं होता कि संचित निधि से अनुदान दे, बाकी तीनों सही हैं। नेक्स्ट, इन दिनों निम्नलिखित में से कौन सी संस्था संवैधानिक रूप से मान्यता प्राप्त नगरीय स्थानीय संस्था नहीं है? नहीं है तो कस्बा क्षेत्र समिति, टाउन एरिया कमेटी नहीं है, बाकी तीनों हैं। नेक्स्ट, भारत में नगरीय स्थानीय शासन की संस्थाओं में प्रवर्तित कार्मिक प्रणालियों में निम्न में से कौन सी सही नहीं है? नगरीय स्थानीय शासन की संस्थाओं में प्रवर्तित कार्य प्रणाली यानी prevailing personnel system for urban local bodies कौन सा नहीं सही नहीं है? पृथक कार्मिक प्रणाली, सामान्य कार्मिक प्रणाली, एकीकृत कार्मिक प्रणाली, समन्वित, तो सामान्य कार्मिक प्रणाली इसमें गलत हो जाएगा। निम्न में से कौन सा राज्य पंचायत अधिनियम 1996 के अंतर्गत सम्मिलित नहीं है? राज्य पंचायत अधिनियम अनुसूचित क्षेत्रों के विस्तार उत्तराखंड इसमें सम्मिलित नहीं है। नेक्स्ट, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद लोक सेवकों की राजनीति प्रेरित एवं बदले की कार्रवाई से बचाव करता है? तो अनुच्छेद 311 जो है वो ऐसा करने से रोकता है। नेक्स्ट कथन आ गए हैं अब। उदारीकरण ने विशाल भ्रष्टाचार को बढ़ावा दिया। वास्तव में जैसे जैसे अर्थव्यवस्था राज्य नियंत्रण से मुक्त होती है तो बाह्यकारी भ्रष्टाचार में कमी आती है और कपटपूर्ण भ्रष्टाचार बढ़ने की प्रवृत्ति हो जाती है। तो इसमें क्या होगा? पहला ए और आर दोनों सही हैं और आर जो है वो ए का सही स्पष्टीकरण है। नेक्स्ट है, सूचना का अधिकार पूर्णतः सफल नहीं हो सकेगा बल्कि असफल हो जाएगा यदि इसे ई गवर्नेंस के साथ संलग्न नहीं किया जा सकता, किया जाता है। ई गवर्नेंस मूलतः पर्दे के पीछे से पुनः अभियांत्रिकी की ओर अग्रसर करने वाली प्रक्रिया है जो वास्तव में सेवा प्रदायगी करती है। तो दोनों सही हैं।
दोनों सही हैं और फर्स्ट आएगा, इसका सही एक्सप्लेनेशन है ये। नेक्स्ट है, वरिष्ठता पर आधारित पदोन्नति प्रणाली की निम्न में से क्या विशेषता नहीं होगी? ये कर्मचारियों का मनोबल अभिप्रेरणा बढ़ाती है, सही है। ये आंतरिक भर्ती की स्वच्छ पद्धति सही है। इसमें केवल योग्य और सक्षम व्यक्ति पदोन्नत लेते हैं और यह बाहरी और अनावश्यक हस्तक्षेप न्यूनतम हो जाता है। तो तीसरा गलत है, बाकी तीन सही हो जाएंगे। नेक्स्ट है, किसी कर्मचारी पर अनुशासन की कार्रवाई निम्नलिखित में से किस आधार पर की जाती है? कार्य के प्रति निष्ठा, कार्य में अकार्यकुशलता, कर्तव्य के प्रति असावधानी या अवज्ञा। तो पहला तो सही है, पर बी सी डी तीनों पर, तीनों आधारों पर की जा सकती है। बी सी डी सेकंड होगा इसका। नेक्स्ट आ रहा है, कथन आ गया। लोक सेवा के प्रमुख के रूप में मंत्रिमंडल सचिव यह सुनिश्चित करता है कि लोक सेवकों का मनोबल उच्च बना रहे। मंत्रिमंडल सचिव ऐसा व्यक्ति प्रतीत होता है जिसमें सभी स्थायी अधिकारियों का पूर्ण विश्वास हो। दोनों सही है, पर ये इसकी व्याख्या नहीं करता है। दोनों सही है, पर ये इसकी व्याख्या नहीं करता है। सेकंड इसका सही होगा। निम्नलिखित में से किसने आईएएस अधिकारियों के लिए सैंडविच प्रशिक्षण की अभिष-, ये सैंडविच ट्रेनिंग, ये भी कई बार पूछा जाता है। फर्स्ट प्रशासनिक सुधार आयोग ने की थी सैंडविच ट्रेनिंग की अनुशंसा। नेक्स्ट आ रहा है, लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासन अकादमी मसूरी के पहचान चिन्ह में कौन सा सिद्धांत, पहचान चिन्ह में सिद्धांत कौन सा लिखा हुआ है? शीलम परम भूषणम, शीलम परम भूषणम ये लिखा हुआ है। नेक्स्ट आ रहा है, लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासनिक अकादमी मसूरी में अखिल भारतीय सेवाओं के आधारभूत प्रशिक्षण की गतिविधियों पर विचार कीजिए। अच्छा, आधारभूत प्रशिक्षण में क्या-क्या शामिल होता है? Village visit, B R Ambedkar memorial act play, high altitude track और होमी भाभा साइंस डिबेट। इनमें से सही कौन सी हैं जो आधारभूत प्रशिक्षण में आएंगी? तो आधारभूत प्रशिक्षण में ए, सी और डी आएगा, जो बी है वो नहीं होगा। ए, सी और डी। नेक्स्ट आ रहा है, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को उसके पद और गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? पद और गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? तो इसका आंसर है संघ लोक सेवा आयोग के निवृत्त होने वाले अध्यक्ष और वरिष्ठतम सदस्य। लास्ट क्वेश्चन है ये इस वीडियो का। Sardar Vallabh Bhai Patel national police academy Hyderabad के लिए नोडल मंत्रालय कौन सा है? नोडल मंत्रालय कौन सा है? गृह मंत्रालय आएगा, है ना। पुलिस एकेडमी है तो इसका नोडल मंत्रालय गृह मंत्रालय होगा। ने-, आगे की क्वेश्चन के लिए आप नेक्स्ट वीडियो देखना, ठीक है। Bye bye. कमेंट
वीडियो आपको कैसे लग रहे हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।